हैं हैं अगे आगे आज करना सब्सक्राइब करना मत भूलना आपकी उखली का कमाल है वह जाएगा यृग और सब्सक्राइब रेडियूएक्टिविटी क्या है? The phenomenon of spontaneous emission of certain highly active radiation by radioactive substance. कुछ ऐसे radioactive substance है जिसे से एक ऐसी घटना है, फेनोमेना है, जो spontaneous emission of certain highly active radiation, उसे क्या होता है? काफी highly active radiation बाहर निकलती है, radiation continue निकलती है, जिसको हम कहते हैं radioactive substance तो एक ऐसा phenomenon है of spontaneous emission of certain highly active radiation by radioactive substance तो इस radioactive substance से ही radio हमारा radiation काफी तेजी से बाहर की और निकलती है तू अपने घर वालों की आस है तू अपने घर वालों की आस है उनकी उमीदों की सांस है उनकी उमीदों की सांस है तू जलता हुआ रेगिस्तान है तेरे अंदर कुछ करने की ठान है तो रूक मत तुझे करना कुछ महान है करना कुछ महान है वाहिए देखिए ये radioactive element है radioactive substance है radioactive element यहाँ एक सिस्टम में रखा जा रहा है तो देखिए कैसे आलफा रे इधर बीटा रे इधर गामा रे आलफा रे इधर की और जा रही है निगेटिव प्यूर इसका मतलब इस पर positive charge होती है तभी तो attraction होगा होगा attraction यह बीटा रे इधर positive प्यूर जा रही है इसका मतलब बीटा पर कौन सा चार्ज है निगेटिव चार्ज है कम आपके कोई चार्ज नहीं होता है कोई चार्ज नहीं होता है यह हो गया यह लेड रखा हो गया है ब्लॉक ओफ लेड है आलफा प्य पोजिटिव चार्ज होती है बीटा पे निगेटिव चार्ज होती है क्योंकि निगेटिव पोजिटिव प्यूर जा रही है तो पोजिट बोल्स में अट्रेक्शन होता है तो यह हमारा radioactive element होता है अब effect of electric field on radiation emitted from radioactive element रखा, पीटा, गामा तीन तरह के निकलती है इसमें से रेज तीन तरह के निकलती है क्या रेज, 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 रेज तीन तरह के निकलती है रेज अब जोखिए न थी टाइपस of रेज emitted by radioactive substance 낯ा अलफ है इसको फोन यूदक यके आठेटिकल है यह चार होता है मास चार होता है 6.6 इंटू 10 में पाइनस 24 ग्राम होता है एंट 2 इनिट पोजितिव चार्ज इनिट पोजितिव चार्ज 3.2 इनिट पाइनस 19 कूलम होता है ये ग्राम हो गया मास ये कूलम में हो गया चार्ज तो आलफा में 2 प्लाइट 2 plus, mass 4 हो गया है, 2 plus हो गया है, helium की जैसा हो गया है, जो helium में 4 होता है, ठीक है, तो यह याद रखेंगे, आलफा की जो positive charge है, यह value है, और जो मालफा की mass है, यह इतनी है, 6.6 N24 ग्राम है, और यह 4U है, आलफा, आलफा, रेज का, यह हुआ, जो radioactive elements है, बाहा निकला, बीटा बीटा पार्टकिल, deflected towards the positive plate, positive plate की और जाती है, और यह बीटा पे negative charge होता है, तो यह positive की और जाती है, इस बीटा पार्टिकल है the charge है, and mass same as on the deflection, gamma rays, also called gamma particle, not deflected by the applied field, no charge and negligible mass, no charge and negligible mass, तो यह आपने देखा, actually, जो penetrating power होती है, of the बीटा रेज, बीटा रेज की जो penetrating power होती है, nearly hundred times, hundred times more than alpha रेज, आलफा रेज से 100 गुना चाहते, बीटा रेज का penetrating power होती है, अब दोखिए, आलफा रेज से 100 गुना चाहते, तो गामा रेज, गामा रेज is about 1000 times more than बीटा रेज, लेजिए अब, लीजिए तामासा, ले लीजिए, ले लीजिए, समझ लेजिए, बीटा कहता था, यहाँ हम ही जादे हैं, बीटा का पाप निकल गया गामा, गामा रेज हंड़े 1000 times more than that of बीटा रेज, यह नि सबसे जादे नंबर वन पेनिटेटरिंग पावर किसका है, गामा रेज का है, किसका है, गामा रेज का है, टालफा रेज है, पर लीज्ट पेनिटेटरिंग हो गई, पावर, वाइल गामा रेज है प्दा मैक्सिमम सकता है ये विश्वास है तेरे अपनों को तो इससे आस है मत तक अब मेरे सेर मंजिल भी तो अब पास है ओके तन्यबाद बाई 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 कोल बाई